नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। शुरुआत करेंगे खबरों की। महंत नरेंद्र गिरी की मौत पर शिष्य आनंद गिरी ने बयान दिया है। महंत नरेंद्र गिरी की मौत से आनंद काफी आहत है। मामले की निष्पक्ष जांच की मांग लगातार की जा रही है। ये तमाम बातें जो हैं वो सामने आ रही हैं। इसके अलावा और भी बातें हैं जो निकलकर सामने आ रही हैं। दरअसल ये बात जो है वो ये है कि जिस तरह से महंत की मौत का मामला सामने आ रहा है, जिसमें सात पन्नों की एक सुसाइड नोट है, इसके आधार पर लगातार छानबीन की जा रही है। चलिए आगे बढ़ते रुख करेंगे उत्तराखंड की खबरों का। dehradun, उत्तराखंड में कोरोना संक्रमण के आंकड़ों में कमी के बाद प्राइमरी स्कूलों को खोल दिया गया है। कोरोना महामारी के कारण पिछले डेढ़ साल से बंद चल रहे पहली से पांचवीं कक्षा तक के सरकारी और निजी स्कूल बंद थे। प्रदेश में अब कोरोना संक्रमण की दर काफी कम है। सरकार छठी से बारहवीं तक के स्कूल और कॉलेज पहले ही खोल चुकी है। शासन के आदेश के बाद विभाग की ओर से स्कूल को खोले जाने को लेकर सभी तैयारियां पूरी कर ली गई थी और अब सभी प्राइमरी स्कूलों को खोल दिया गया है। प्रदेश में कोविड संक्रमण के बढ़ते मामलों को देखते हुए मार्च दो हज़ार बीस में प्राथमिक स्कूलों को बंद कर दिया गया था, लेकिन आखिरकार एक बार फिर से स्कूल खुल रहे हैं।
बड़ा अच्छा लगा और बड़ा खुशी का माहौल हुआ बच्चे हमारे बीच में, क्योंकि बिना बच्चों के तो हम किसी के हमारा कोई अस्तित्व नहीं है। और बच्चे हमारे साथ हैं तो रौनक रहती है, विद्यालय में रौनक होती है। हमने विद्यालय खुलने से पहले ही कल सैनिटाइजर कर लिया था, सारे क्लासों को सारे क्लासों को व्यवस्थित कर लिया था। आज हमने दो शिफ्ट में बच्चे बुलाए, एक आठ बजे से दस बजे का, एक साढ़े दस बजे से साढ़े बारह बजे तक के लिए। और बच्चे एक पाली वाले चले गए हैं, उनको सैनिटाइजर किया गया, उनका हाथ धुलवाया गया और उसके बाद उन्हें क्लास में दूरी, सोशल डिस्टेंस को ध्यान में रखते हुए दूरी बना के उन्हें रखा गया, बैठाया गया।
मतलब कुल मिला के जो है कि जो कोविड गाइडलाइंस है उसका पूरा पालन कर रहे हैं।
हाँ बिल्कुल, एस ओ पी का पूर्णतः पालन किया जा रहा है और हम भी उससे हम भी सुरक्षित हैं, हमारे बच्चे सुरक्षित हैं और उनका परिवार सुरक्षित है।
पौड़ी में सभी प्राइमरी स्कूलों को कोरोना रोकथाम के लिए सरकार की तरफ से बनाई गई गाइडलाइंस की व्यवस्थाओं के बीच आज खोल दिया गया। स्कूल पहुंच रहे छात्र छात्राओं को मास्क पहनकर ही विद्यालयों में प्रवेश दिया जा रहा है। वहीं कोरोना से बचने के लिए थर्मल स्क्रीनिंग और हैंड सैनिटाइजर, सोशल डिस्टेंसिंग का विशेष ख्याल रखने के साथ ही सिटिंग अरेंजमेंट की व्यवस्थाओं को भी चाक चौबंद किया गया है। जबकि स्कूल खुलने से पहले स्कूल सैनिटाइज भी किया गया है। वहीं छात्र भी कोरोना के लंबे अंतराल के बाद स्कूल पहुंचने पर काफी उत्साहित है। छात्रों और छात्राओं के परिजनों की माने तो कोरोना रोकथाम को लेकर सरकार के गाइडलाइंस का बखूबी से पालन करने का जिस तरह से स्कूल प्रशासन ने दावा किया है, उससे लेकर अपने बच्चों को स्कूल भेजने से परिजन भी काफी निश्चिंत नजर आ रहे हैं।
तो कोविड गाइडलाइंस के तहत स्कूल खोले गए हैं। तस्वीरें आप देख सकते हैं पौड़ी की, जहां पर छोटे छोटे मासूम बच्चे स्कूल जाते हुए नजर आए हैं।
जनपद में कक्षा एक से पाँचवीं तक के जो प्राथमिक विद्यालय हैं सभी को संचालन करने का शासन द्वारा निर्णय निर्देश दिया गया है। उसके अनुक्रम में शासन द्वारा मार्गदर्शक नियम भी बनाए गए हैं। उसके अनुक्रम में समस्त विद्यालयों में जो बच्चे होंगे वो मास्क लगाकर कक्षा में प्रवेश करेंगे। साथ में सोशल डिस्टेंसिंग के अनुसार उनको बैठने की व्यवस्था विद्यालय द्वारा किया जाएगा। विद्यालय में जितने भी कर्मचारी, टीचर्स और अन्य जो शिक्षकेतर कर्मचारी हैं उनको सभी को वैक्सीनेशन करना अनिवार्य रहेगा। साथ में जो भी गाड़ी संचालन होती है बच्चों की लाने ले जाने के लिए बसेस वगैरह का इस्तेमाल किया जाता है ट्रांसपोर्टेशन के लिए, उसको भी सैनिटाइज किया जाएगा नियमित तौर पर। साथ में मुख्य शिक्षा अधिकारी द्वारा नियमित रूप से विद्यालय का निरीक्षण भी किया जाएगा। उसके लिए विकासखंड स्तर पर अधिकारी भी नामित किए जाएंगे जो कि विद्यालय में जाकर निरीक्षण करेंगे और जो विद्यालय मानक पूर्ण करते हैं, अनुपालन करते हैं, उन्हीं को संचालन की अनुमति प्रदान किया जाएगा। इसमें शासन द्वारा एक ये भी निर्णय लिया गया है कि विद्यालय छात्रों को और छात्राओं को हाइब्रिड मोड में शिक्षण करने की अनुमति रहेगी, जिसमें अगर विद्यालय में अनुपस्थित रहते हैं तो उनको ऑनलाइन पद्धति से भी शिक्षण करने का अवसर रहेगा। दोनों का प्रयोग वो कर सकते हैं।
dehradun के डोईवाला में रानी पोखरी पुल टूट जाने के कई दिनों बाद भी आज तक अस्थायी मार्ग का कोई स्थायी समाधान विभाग की तरफ से नहीं निकाल पाया है, जिस कारण आम यात्रियों को खासा दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है और उनके अंदर काफी गुस्सा भी दिखाई दे रहा है। साथ ही इस मार्ग पर यात्रा कर रहे चारधाम यात्रियों को भी खासी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। कार्यदायी संस्था लोक निर्माण विभाग जिस तकनीक से काम कर रही है, उस तकनीक पर आम आदमी पार्टी के वरिष्ठ नेता कर्नल अजय कोठियाल भी सवाल उठा चुके हैं। तो अब आम जनता भी इन कार्यों पर लगातार सवाल उठाने लगी है। तो वहीं बार बार अस्थायी मार्ग बह जाने से जनता की नजर में सरकार की छवि लगातार खराब हो रही है, लेकिन लोगों को काफी दिक्कतों का सामना भी करना पड़ रहा है। आप तस्वीरें देख सकते हैं, जान को जोखिम में डालकर रास्ता पार करने के लिए लोग मजबूर नजर आ रहे हैं। रानी पोखरी में एक बार फिर से अस्थायी समाधान देखने के लिए मिला है, कोई स्थायी समाधान यहाँ पर नहीं किया जा रहा है। जो कार्यदायी संस्था है उस पर भी तमाम सवालात खड़े हो रहे हैं।
इतनी रही कि ये तीन बार ये ब्रिज टूट गया है और इसमें जो है ना एक मतलब एक काम चलो व्यवस्था की जा रही है। ये सोच रहे हैं कि नदी जो है ना ये सिर्फ बरसात में आएगी और बंद हो जाएगी, लेकिन ये एक चैलेंज है। ये हम तो ये कहते हैं सरकार से इसको नहीं, यदि इन ठेकेदारों से नहीं हो पाता है, यदि लोक निर्माण विभाग इसको नहीं करता, बॉर्डर रोड्स को दीजिएगा इसको, इसको फौज को हैंड ओवर करिएगा, वो हमारे किस काम की आएगी। ये एट टू सिविल अथॉरिटी है और कितनी जनता परेशान हो रही है। हम तो यही निवेदन करते हैं सरकार से, नहीं हो रहा इन ठेकेदारों से, आप जो उनके इनको वेस्टेज पैसा दे रहे हो, इनको रात दिन जो है ना इनके जो है ना तीन तीन बार इसको रिपेयर हो रहा है, आप इसको जो है ना इसको दे रहे हो उनको पैसा, ये तो अपना पैसा लेंगे ना, ये पैसा किसका है? ये पैसा जनता का है।
हमारी यही प्रार्थना है कि इसको जो है ना नहीं होता इस अथॉरिटी से, आप किसी और को हैंड ओवर करिएगा। हमारी यही प्रार्थना है। कितनी परेशानी हो रही है। Thank you very much.
ये बाबा आदम के ज़माने की अगर टेक्निक लगाएंगे तो इस तरह के हाल हमें देखने को मिलेंगे। आपका इन्हें अगर ये यहाँ पे इस इस साइड में पाइप डालने थे तो कम से कम इन्होंने सिंचाई विभाग और पी डब्ल्यू डी विभाग को दोनों को मिलके बैठ के कोई एक बीच का रास्ता निकाला जहाँ का इसका पानी का मेन फ्लो है। पानी का मेन फ्लो होता है नदी के बीच में, इन लोगों ने पाइप डाल दिया बीच यहाँ इस इस कोने के अंदर, तो इसका दंश हमें बार बार ये टूटा जा रहा है। बार बार कोई जरा सा पानी आ जाए इनकी एक बार रोड भेजा रही, कभी इनके पाइप भेजा रहे, यहाँ की पब्लिक परेशान होगी। यहाँ की छात्र छात्राएं जितने युवा स्थानीय युवा जो बेरोजगार हैं उन्हें जाने के लिए एक यही पुल का सहारा है। चार धाम की यात्रा पूरी डैमेज पड़ी है। इन्हें इन्हें इस, इस चीज पर ऊपर सरकार की बदनामी कराने के साथ साथ में इन्हें और क्या चाहिए? ये खाली पैसे की बर्बादी हो रही है। आप देखो सरकार के हिसाब से मैं धामी जी से बोलता हूँ, ऐसे अधिकारियों पर लगाम कसें जरा, इस, इस काम के अंदर तेजी लाके इस मार्ग को सुचारू करवाएं। भाई देखो ठेकेदार का काम तो बेचारे का काम करना है। अब ये जो विभाग के अधिकारी हैं, अब इसके अंदर ये मुझे तो लग रहा है कि जब ये काम एक बार को पक्का हो चुका और ये बार बार बह रहा है तो ये अवसर ही माना जाएगा इसके अंदर।
हरिद्वार से शुरू हुई कांग्रेस की परिवर्तन यात्रा लक्सर पहुंची। लक्सर स्थित एक बैंक्वेट हॉल में विशाल जनसभा का आयोजन भी किया गया। वहीं परिवर्तन यात्रा में उत्तराखंड के पूर्व सी एम हरीश रावत के परिवर्तन यात्रा में शामिल होने से कांग्रेस कार्यकर्ताओं में खासा जोश नजर आया। हरीश रावत, प्रदेश अध्यक्ष गणेश गोदियाल, उत्तराखंड प्रभारी देवेंद्र यादव, राष्ट्रीय महासचिव अनुपमा रावत समेत कई बड़े नेताओं ने इस जनसभा को संबोधित किया, जहां कांग्रेस के तमाम कार्यकर्ताओं के साथ स्थानीय कांग्रेसी नेता रेणु नौटियाल भी मौजूद रही। वहीं कार्यकर्ताओं की तरफ से परिवर्तन यात्रा का जोरदार स्वागत किया गया। इस दौरान हरीश रावत ने कहा कि उत्तराखंड में जब से बी जे पी सरकार आई है तब से महंगाई, भ्रष्टाचार और बेरोजगारी चरम सीमा पर है। इस सरकार को उखाड़ फेंकने के उद्देश्य से ही कांग्रेस परिवर्तन यात्रा निकाली जा रही है। तो लक्सर में कांग्रेस की परिवर्तन यात्रा निकाली गई है। तमाम जो बड़े चेहरे हैं कांग्रेस के वो शामिल हुए। पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत भी शामिल हुए हैं, जनसभा को संबोधित किया है। इसके अलावा लगातार ये कोशिश की जा रही है कि जितने भी सरकार की यहाँ पर नाकामी है उसे और उजागर किया जाए और जनता तक ये मैसेज पहुंचाया जाए कि बी जे पी सरकार सिर्फ और सिर्फ सी एम के चेहरे बदल रही है, प्रदेश में किसी तरह का कोई विकास नहीं हो रहा है और कांग्रेस ही विकास कर सकती है। ये पूरा मोटिव कांग्रेस का है और इसको लेकर लगातार कांग्रेस जो है अपनी यात्रा शुरू कर चुकी है और ये यात्रा का नाम है परिवर्तन यात्रा, जिसके तहत लोगों के बीच पहुंच रहे हैं ये लोग और यहाँ पहुंचकर कार्यकर्ताओं को संबोधित किया जा रहा है। जनता के साथ मौजूदगी महसूस कराई जा रही है कि जो कांग्रेस के कार्यकर्ता हैं वो सीधे जनता से जुड़े हुए हैं।
तो विशाल जनसभा का यहां पर आयोजन किया गया है। लक्सर पहुंची कांग्रेस की परिवर्तन यात्रा और इस परिवर्तन यात्रा में पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत भी शामिल हुए हैं और यहां पर एक जनसभा को संबोधित करते हुए उन्होंने बीजेपी सरकार पर जमकर निशाना साधा है।
परिवर्तन की नदी के रूप में निकली थी, अब सैलाब के रूप में आगे बढ़ रही है और ये भाजपा और उसके कुशासन को खात्मे के बाद ही जो है रुके। जनता, ये जनता की यात्रा है, जनता इस यात्रा में आगे आगे बढ़ करके भाग ले रही है और इसका साथ
दो हज़ार बाईस में चुनाव।
के पांव इस यात्रा से उखड़ रहे हैं और आगे और उखड़ेंगे। जो जो यात्रा अपने तीसरे, चौथे, पांचवें, छठे चरण में जाएगी तो भाजपा जो है तब तक पस्त हो।
परिवर्तन यात्रा सिर्फ राजनीतिक परिवर्तन यात्रा न होकर ये सामाजिक स्तर पर भी परिवर्तन का रूप ले चुकी है और वो इस रूप में कि आने वाली सरकार जो सामाजिक स्तर पर भेदभाव कर रही है, उस भेदभाव को मिटाकर सभी सभी रहवासियों के साथ, सभी नागरिकों के साथ सम्मान रूप से व्यवहार करने वाली एक सरकार स्थापित की जानी है और वो कांग्रेस की सरकार होगी। दूसरा, आपने जो कहा कि वो जन आशीर्वाद यात्रा, किस बात का जन आशीर्वाद? किसानों को परेशान करने का आशीर्वाद चाहिए उन्हें, युवाओं को बेरोजगार करने का आशीर्वाद चाहिए उन्हें, सड़कों सड़कों का हाल बेहाल करने का आशीर्वाद चाहिए उन्हें, इस राज्य की इस राज्य की आर्थिक सेहत को नुकसान करने का आशीर्वाद चाहिए उन्हें, बेरोजगारी में राज्य आज पूरे भारतवर्ष में दूसरे नंबर पर आ चुका है, इस बात का आशीर्वाद चाहिए उन्हें।
विधानसभा में बीजेपी को बड़ा झटका लगा है। यहां पर लश्कर के बीजेपी नेता, पूर्व जिला महामंत्री और पूर्व प्रदेश कार्यकारिणी सदस्य ने बीजेपी का दामन छोड़ दिया है। वहीं विधायक ने लक्सर में आयोजित कांग्रेस परिवर्तन यात्रा में हजारों कार्यकर्ताओं के साथ कांग्रेस में शामिल हो गए हैं। इसी के साथ कांग्रेस परिवर्तन यात्रा की सभा में पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत ने मास्टर कुशल पाल सैनी को कांग्रेस की सदस्यता दिलाई है। लक्सर की तस्वीरें आप देख रहे हैं, जहां पर बीजेपी को एक बड़ा झटका लगा। पूर्व प्रदेश कार्यकारिणी सदस्य ने बीजेपी का दामन छोड़ लिया है और कांग्रेस का दामन थाम लिया है। तो ऐसे में बीजेपी को बड़ा झटका लगता हुआ नजर आ रहा है। तो उत्तराखंड में बीजेपी और कांग्रेस में सीधे तौर पर टक्कर देखी जा सकती है, लेकिन आम आदमी पार्टी अपना पूरा वर्चस्व दिखाने की कोशिश कर रही है। ऐसे में कई ऐसे नेता हैं जो अपनी पार्टी का दामन छोड़कर दूसरी पार्टियों से हाथ मिला रहे हैं और इसी तर्ज पर लक्सर में भी ये पूरा मामला सामने आया है, जहां पर बीजेपी को बड़ा झटका लगा। यहां पूर्व प्रदेश कार्यकारिणी सदस्य ने बीजेपी का दामन छोड़ लिया है और कांग्रेस का हाथ थाम लिया है।
तो लक्सर की तस्वीरें आप देख रहे हैं। आपको बता दें कि कांग्रेस पूरी तरह से सक्रिय नजर आ रही है उत्तराखंड में और जगह जगह परिवर्तन यात्रा, जनसभाएं बड़े स्तर पर की जा रही हैं। साथ ही साथ खुले तौर पर यह कह दिया गया है कि जो भी कार्यकर्ता है, जो भी नेता है, अगर वो कांग्रेस का हाथ थामना चाहता है तो उन्हें कोई परेशानी नहीं है, वो आसानी से कांग्रेस में शामिल हो सकता है।
परिवर्तन का समय है, आप देख रहे हैं परिवर्तन यात्रा भी चल रही है और बीजेपी मैंने एक लंबे समय तक काम किया, परंतु वहाँ कार्यकर्ताओं की उपेक्षा होने लगी, इसलिए मैंने मन बना लिया कि मैं अब इसको छोड़कर कांग्रेस में आकर लोगों की सेवा करने का।
इससे पहले भी आपने।
हम लोग जो हैं, हम संघर्षशील लोग हैं, हम बिल्कुल निरंकुश हो गए या निठल्ले होकर नहीं रह सकते। हमारा मन काम करने का, हम काम करते हैं, समाज के बीच में करते हैं। अगर हमको सम्मान नहीं मिलता तो हमको ठेस पहुंचती है, हमारे मन को भी दुख होता है। तो हमने अपने मान सम्मान के लिए सब कुछ ऐसा किया।
तो कांग्रेस पूरी तरह से तैयार है। दो हज़ार बाईस को लेकर उत्तराखंड में तमाम तैयारियां भी की जा रही हैं। तस्वीरें आप देख सकते हैं, प्रमुख जनसभाएं हो रही हैं। इन जनसभाओं में, रैलियों में हजारों की संख्या में कार्यकर्ता नजर आ रहे हैं। पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत, जो कि कांग्रेस का बड़ा चेहरा, वो भी लगातार इन जनसभाओं को संबोधित कर रहे हैं। कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष भी मौके पर मौजूद रहते हैं हर जनसभा में और सिर्फ कोशिश ये की जा रही है कि जो उपलब्धियां हैं जो कांग्रेस शासनकाल में रही हैं वो जनता तक पहुंचाई जाए। साथ ही साथ जो बीजेपी सरकार है प्रदेश में इस वक्त किस तरह से वो काम कर रही है और जनता तक क्या सुविधा पहुंच रही है या नहीं, या प्रदेश का विकास हो रहा है या नहीं, इन तमाम मुद्दों को जनता के सामने रखना कि जब उनका शासनकाल था तो किस तरह से काम हो रहा था और अब जब बीजेपी का शासनकाल है तो किस तरह से काम हो रहा है। साथ ही साथ जिस तरह से बीजेपी में तीन चेहरे बदले गए हैं, अभी पूरे पांच साल भी नहीं हुए हैं, इसी बीच तीन चेहरे बदल दिए गए, तो इसको भी एक बड़ा मुद्दा बताया जा रहा है। इस बड़े मुद्दे को लेकर कांग्रेस लगातार जनता के बीच जा रही है, जनता की परेशानियां जानने की कोशिश की जा रही है और साथ ही साथ तमाम वादे और दावे किए जा रहे हैं कि अगर वो सत्ता में आते हैं तो रोजगार मिलेगा, सत्ता में आते हैं तो प्रदेश का विकास होगा। ये तमाम बातें जो हैं वो अब धरातल पर होती हुई नजर आ रही है। तो इस तरह की जो चुनावी बयानबाजियां हैं वो लगातार देखी जा सकती हैं। ये तस्वीरें आप देख रहे हैं, ढोल नगाड़ों और एक बड़ी रैली के साथ यहाँ कांग्रेस के कार्यकर्ता दिखाई दे रहे हैं। साथ ही साथ लक्सर में बीजेपी को एक बड़ा झटका भी लगा है, क्योंकि यहाँ पर जो पूर्व प्रदेश कार्यकारिणी सदस्य हैं उन्होंने बीजेपी का दामन छोड़कर कांग्रेस का हाथ थामा।
अखाड़ा परिषद के अध्यक्ष महंत नरेंद्र गिरी की मौत के मामले में उनके शिष्य आनंद गिरी का बयान सामने आया है। हरिद्वार के गाजीवाली स्थित आश्रम में आनंद गिरी ने कहा है कि महंत नरेंद्र गिरी की मौत की खबर से वो काफी आहत हैं। महंत नरेंद्र गिरी आत्महत्या नहीं कर सकते, जरूर ये किसी की साजिश है। इस पूरे मामले की निष्पक्ष जांच होनी चाहिए। अखाड़ा परिषद के अध्यक्ष महंत नरेंद्र गिरी की संदिग्ध मौत के मामले में लगभग डेढ़ घंटे की पूछताछ के बाद उनके शिष्य आनंद गिरी को यूपी पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। यूपी पुलिस देर रात उनके आश्रम में पहुंची थी और यूपी पुलिस ने यूपी एस ओ जी और हरिद्वार पुलिस टीम ने डेढ़ घंटे की पूछताछ के बाद उनको गिरफ्तार किया है और प्रयागराज ले आई है। ये तस्वीरें आप देख रहे हैं, महंत नरेंद्र गिरी की मौत पर शिष्य का बयान सामने आ रहा है। आनंद गिरी कहते हुए नजर आ रहे हैं कि वो अपने गुरुजी से बेहद प्रेम करते थे और उनका नाम सिर्फ और सिर्फ साजिशन के तहत फंसाया जा रहा है। ऐसे में उनका ये कहना है कि वो पूरी तरह से सहयोग करेंगे। सीएम योगी आदित्यनाथ से वो अपील कर रहे हैं कि निष्पक्ष जांच होनी चाहिए, वो हर तरह की पूछताछ के लिए पूरी तरह से सहयोग करने के लिए तैयार हैं। अगर बात की जाए आनंद गिरी की, तो वो जो सुसाइड नोट महंत नरेंद्र गिरी के कमरे से मिला है सात पन्नों का, उसमें साफ तौर पर आनंद गिरी का जो नाम है वो लिखा गया है। ऐसे में सीधे सीधे जो शक की सुई है वो आनंद गिरी पर ही जा रही है, क्योंकि जो अन्य शिष्य हैं मठ के, उनका ये कहना है कि नरेंद्र गिरी खुदकुशी कर ही नहीं सकते, साजिश के तहत ये पूरा प्लान किया गया है, सुनियोजित ये हत्या है। तो ऐसी तमाम बातें निकलकर सामने आ रही हैं, लेकिन हर पहलू पर जांच की जा रही है, क्योंकि ये भी तस्वीरें साफ हुई हैं कि जो आनंद गिरी है उनको ऑस्ट्रेलियाई पुलिस ने भी गिरफ्तार किया था। वहां पर महिलाओं को लेकर कुछ विवाद हुआ था, तब नरेंद्र गिरी ही बीच में आए थे और जैसे तैसे आनंद गिरी की रिहाई करवाई गई थी। तमाम मामले जो हैं हर पहलू पर लगातार जांच की जा रही है।
बहुत बड़ा षड्यंत्र है। हम गुरु शिष्य के बीच में कभी कोई विवाद नहीं रहा। ये उन लोगों की साजिश है जो सीधे सीधे मठ और मंदिर का पैसा साजिश के तहत अपने घरों तक पहुंचा रहे थे, जिनका दो हज़ार का भी आमदनी नहीं थी, पाँच पाँच करोड़ के, दस दस करोड़ के जिनके मकान हो गए, जिन लोगों ने सीधे तौर पे गुरुजी को ब्लैकमेल करके जो पैसा कमाया, उन लोगों की साजिश है और उस साजिश के तहत उनकी हत्या हुई है। और उन्हीं की हत्या में उन्हीं की हत्या में जानबूझ करके मेरे नाम का आना ये षड्यंत्र का स्पष्ट रूप है, जिसमें पुलिस के बड़े अधिकारी भी शामिल हो सकते हैं, जिसके अंदर में कुछ जो लड़के वहाँ के हैं वो भी उसमें शामिल हो सकते हैं।
स्वामी जी, उसमें जो है तीन लोगों का नाम आया है, आपका भी सुसाइड नोट में नाम आया, क्या है ये सब?
मुझे बहुत बड़ा षड्यंत्र है। हम गुरु शिष्य के बीच में कभी कोई विवाद नहीं रहा। ये उन लोगों की साजिश है जो सीधे सीधे मठ और मंदिर का पैसा साजिश के तहत अपने घरों तक पहुंचा रहे थे, जिनका दो हज़ार का भी आमदनी नहीं थी, पाँच पाँच करोड़ के दस दस करोड़ के जिनके मकान हो गए, जिन लोगों ने सीधे तौर पे गुरुजी को ब्लैकमेल करके जो पैसा कमाया, उन लोगों की साजिश है और उस साजिश के तहत उनकी हत्या हुई है। और उन्हीं की हत्या में उन्हीं की हत्या में जानबूझ करके मेरे नाम का आना ये षड्यंत्र का स्पष्ट रूप है, जिसमें पुलिस के बड़े अधिकारी भी शामिल हो सकते हैं, जिसके अंदर में कुछ जो लड़के वहाँ के हैं वो भी उसमें शामिल हो सकते हैं।
स्वामी जी, उसमें जो है तीन लोगों का नाम आया है, आपका भी सुसाइड नोट में नाम आया, क्या है ये सर?
मुझे अभी कुछ भी नहीं पता है। मैं गुरुजी की राइटिंग को पहचानता हूँ, उन्होंने जीवन में कभी लेटर नहीं लिखा।
हरिद्वार के पंचायती अखाड़ा निरंजनी हरिद्वार में अखिल भारतीय अखाड़ा परिषद के अध्यक्ष श्री महंत नरेंद्र गिरी की संदिग्ध परिस्थितियों में हुई मौत की खबर मिलने के बाद से सन्नाटा पसर गया है। श्री महंत राम रतन गिरी ने बताया कि अखाड़े में रहने वाले संतों ने रात से अन्न ग्रहण नहीं किया। अखाड़ा परिषद अध्यक्ष संदिग्ध परिस्थितियों में हुई मौत के चलते संत समाज में गहरा शोक व्याप्त है। श्री पंचायती अखाड़ा निरंजनी के सचिव श्री महंत राम रतन गिरी ने कहा है कि बीती शाम पांच बजे से ये दुखद समाचार मिला, लेकिन अखाड़ा परिषद अध्यक्ष की तरफ से आत्महत्या की खबरें लगातार जो सामने आ रही है उस पर विश्वास कर पाना मुश्किल है। और बताया कि श्री महंत नरेंद्र गिरी के शिष्य आनंद गिरी के साथ उनका विवाद था और आनंद गिरी को संस्था से भी अलग कर दिया गया था और सुसाइड नोट पर आनंद गिरी का नाम पहले नंबर पर है। और साथ साथ ये भी बताया कि राजस्थान से श्री महंत नरेंद्र गिरी के गुरु अभी तक नहीं पहुंचे हैं, उनके पहुंचने के बाद ही उन्हें कल समाधि दी जाएगी। तो महंत नरेंद्र गिरी की आत्महत्या के बाद से ही लगातार साधु संत समाज में शोक की लहर है। हालांकि आत्महत्या पूरी तरह से कहना गलत होगा क्योंकि इस पर तमाम पहलू सामने आ रहे हैं। उनका जो शव है वो फांसी के फंदे पर लटका हुआ मिला, साथ में एक सुसाइड नोट भी बरामद हुआ है जो कि सात पन्नों का है। लेकिन कुछ शिष्य ऐसे हैं जिनका कहना है कि महंत नरेंद्र गिरी लिखना पढ़ना उतने अच्छे से नहीं जानते थे, वो सिर्फ अपने हस्ताक्षर कर सकते थे या फिर एक दो शब्द लिख सकते थे। इसके अलावा वो सात पन्ने का सुसाइड नोट लिखें ऐसा वो नहीं मान सकते। तो इसको लेकर भी लगातार जांच की जा रही है, सी बी आई जांच की मांग हो रही है, निष्पक्ष जांच की मांग हो रही है, सी सी टी वी कैमरास खंगाले जा रहे हैं। जो संत की सुरक्षा में सुरक्षाकर्मी लगे हुए थे उनसे भी लगातार पूछताछ की जा रही है। तीन मुख्य नाम हैं, उन पर भी लगातार गाजगिरी हुई है। एस I T का गठन कर दिया गया है। एस I T इस पूरे मामले में जांच पड़ताल करेगी क्योंकि तमाम पहलू ऐसे हैं जो निकलकर सामने आ रहे हैं। A D G, I G, S S P, D M, commissioner team में शामिल हैं। ये सभी इस पूरे मामले की जांच पड़ताल कर रहे हैं। योगी आदित्यनाथ साफ तौर पर कह चुके हैं कि जो भी दोषी है उसे बख्शा नहीं जाएगा। आनंद गिरी का नाम सबसे पहले नंबर पर है तो उनसे लगातार पूछताछ की जा रही है। प्रयागराज उन्हें लाया गया है। लेकिन सवाल ये उठ रहा है कि ऐसी संदिग्ध परिस्थितियों में एक महंत की मौत हो जाती है, क्या इतनी प्रताड़ना वो झेल रहे थे कि एक योगी होकर भी उन्होंने ऐसा कदम उठाया? ऐसे तमाम सवाल सबके सामने हैं।
हरिद्वार से मेरे सहयोगी ऋषभ मेरे साथ फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। ऋषभ, महंत की मृत्यु पर महंत राम रतन गिरी बोले हैं कि ऐसा हो ही नहीं सकता कि वो आत्महत्या कर ले, हमें बहुत दुख है। लेकिन उन्होंने भी साफ तौर पर ये कहा है कि आनंद गिरी और महंत नरेंद्र गिरी के बीच विवाद जो है वो काफी सालों से चला आ रहा था, उन्हें संस्था से भी अलग कर दिया गया था। तो क्या जो नाम सबसे पहले आनंद गिरी का सामने आ रहा है वही मुख्य विलन है इस पूरे किरदार में?
जी जी, आपको बता दें कि ये जो कल यूपी पुलिस आई थी हरिद्वार से, आनंद गिरी जो है उनको यहाँ से ले गई थी वहाँ पर प्रयागराज।
हम्म
तो ये सबसे चर्चा में यही नाम रहा है क्योंकि कुंभ के बाद जो विवाद चला है उसको लेकर उनमें थोड़ा समझौता भी हुआ था, लेकिन संस्था से अलग कर दिया गया था। ये काफी चर्चा में है आनंद गिरी, इसलिए उनका नाम ये भी बताया जा रहा है सुसाइड नोट पे अव्वल नंबर पर है।
हम्म बिल्कुल ऋषभ, क्या कुछ जानकारी मिल रही है कि यहाँ से भी साधु संत जो हैं वो प्रयागराज पहुंच सकते हैं, क्योंकि कल उन्हें समाधि दी जाएगी महंत नरेंद्र गिरी जी को?
जी जी जी, आपको बता दें कि यहाँ से कल रात से ही जो साधु संत हैं सारे अखाड़ों के, वो निकल चुके हैं।
जी।
अब ये जो अखाड़े हैं यहाँ पर पूरा सन्नाटा पसरा पड़ा है, जो कि आपको ये भी बता दें कि वहाँ पर सीएम योगी भी पहुंच गए थे दिन में, ये हुई है वहाँ पे।
हम्म जी बिल्कुल, शुक्रिया तमाम जानकारी पहुंचाने के लिए ऋषभ। तो हरिद्वार में भी जो सन्नाटा है वो पसरा हुआ है। महंत नरेंद्र गिरी की मौत के बाद से ही साधु संत समाज में एक शोक की लहर है और यहाँ पर जो महंत हैं राम रतन गिरी, उनका कहना है कि शाम से ही किसी ने अन्न ग्रहण नहीं किया है। और इसी के साथ फिलहाल खबरों में इतना ही। आप बने रहिए News World India के साथ।